दोस्तों नमस्कार, 4PM Gujarat पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त मयूर जानी। दोस्तों आज इस वीडियो में हमको आपको उस घटना का पूरा कच्चा चिट्ठा खोल के बताना है जो कि कल से जो है बहुत चर्चा में है, विवाद में है। और कोइंसिडेंटली ये हो गया कि ये घटना भी प्रकाश उस पर भी रोशनी डाली गई और दूसरी ओर Latin American country Puerto Rico में ईवीएम से गड़बड़ हुई, उस पर भी जो है वो कैनेडी और कैनेडी के बाद इलोन मस्क ने ट्वीट कर दिया और राजीव चंद्रशेखर उसमें घुस पड़े, वो सब जो है एक साथ हुआ। और हमको बात करनी है आज, आप तक एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन ये पहुंचानी है कि वो जो मुंबई की वो सीट जहां पे शिंदे गुट का एक उम्मीदवार और उद्धव की जो शिवसेना है उसका एक उम्मीदवार जब लड़े और सिर्फ 48 वोटों से उद्धव ग्रुप के उम्मीदवार की हार हुई, वो पूरा घटनाक्रम है क्या, वो जिस मोबाइल से ओटीपी की बात हो रही है वो है क्या, चुनाव आयोग ने वहां पे जो है जो एक तरह से रिजॉइंडर दिया है वो क्या है, उसमें कितना दम है, और ये सब बात को आप तक पहुंचाने के लिए हमने आमंत्रित किया हुआ है सोहित मिश्रा जी को। आप सब जानते हैं वो बहुत ही एक जुझारू पत्रकार है, युवा पत्रकार है। आप सब जानते हैं कि वो एनडीटीवी में थे, उसके बाद उन्होंने अपना खुद का चैनल शुरू किया मुंबई में और सोहित मिश्रा ऑफिशियल के नाम से, और उनकी चैनल पे भी हम जो है एक दो बार जा चुके हैं। आज हमने उनको आमंत्रित किया है क्योंकि वो आप अभी अभी जब आपसे बात कर रहे हैं तब उसी चीज का अपनी चैनल के लिए भी रिपोर्टिंग करके आए हैं। अभी पहुंच रहे हैं, रास्ते में हमने उनको रोका है और कहा कि भैया हमारे दर्शकों के लिए थोड़ी जानकारी दे दीजिए, फिर आप अपने दर्शकों को जरूर बताइएगा। तो रुके हैं तो उन्हीं से अभी बात कर लेते हैं। और अगर आपको दर्शकों को थोड़ी आवाज में कठिनाई हो सुनने में तो आपसे आप पहले से माफी मांग लेते हैं, क्योंकि सोहित भाई कहीं रुके हैं बीच में जो पहुंच रहे हैं वहां पे और वहां से बैठ के वो लाइव कर रहे हैं। ये लाइव तो नहीं है, रिकॉर्डिंग है, लेकिन हमसे बात कर रहे हैं। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है सोहित भाई 4PM पर। और बस आपने सुना जो हमने कहा, तो आप ये बताना, आप बताइए दर्शकों को कि ये है क्या पूरा मामला, वायकर कीर्तिकर का क्या मामला है?
जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बुलाया मयूर जानी जी, और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी जो आवाज़ है वो आप तक पहुंच रही है और आपके दर्शकों तक भी पहुंचेगी। देखिए, अगर मैं बताऊं इस पूरे मामले के बारे में तो ये मामला है मुंबई नॉर्थ वेस्ट लोकसभा सीट। अब अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई में कुल मिलाकर 6 सीटें हैं लोकसभा की, जिसमें से एक जो सीट थी वो पीयूष गोयल की सीट थी जो भारतीय जनता पार्टी जीत गई। एक जो दूसरी सीट है जिस सीट की मैं बात कर रहा हूँ वो एकनाथ शिंदे गुट के रविंद्र वाइकर वो सीट जीत चुके हैं, और जो बाकी 4 सीट है उसमें india गठबंधन की जीत हुई है। ये जो सीट को लेकर अब पूरा हंगामा देश भर में हो रहा है, हमने देखा आदित्य ठाकरे से लेकर राहुल गांधी ने इस पर ट्वीट किया है।
ये मुंबई नॉर्थ वेस्ट का सीट है और इस बार के लोकसभा में सबसे कम वोटों से जो सीट का ऐलान हुआ है वो यही सीट है। यहाँ पर जो जीते हैं रविंद्र वाइकर, वो केवल 48 वोटों से जीते हैं और 4 तारीख से ही तमाम तरीके के आरोप प्रत्यारोप शुरू हैं और अब एक एफआईआर भी दर्ज हो गई है, जिसके वजह से अब कई चीजों को लेकर सवाल उठाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं आज मेरी आदित्य ठाकरे जी से भी बात हुई है, जो कि शिवसेना के नेता हैं, उद्धव ठाकरे के बेटे हैं। उन्होंने तो इसकी तुलना, आपको याद होगा चंडीगढ़ में जिस तरह से एक मेयर की पोल हुई थी और उसमें जो सीसीटीवी फुटेज सामने आया था, जिससे पता चला था कि कैसे फोटो को लेकर चीजें बदली गई थी, ठीक उसी तरह से हुई है। मैं 4 तारीख के हिसाब से एक एक कर बताता हूं कि ये दिक्कत क्या है और क्यों ये पूरा आरोप लगा हुआ है। देखिए, 4 तारीख को जब गिनती शुरू हुई है तो हर एक राउंड पर गिनती होती है, ठीक। अब उद्धव ठाकरे के गुट के जो नेता हैं उनका कहना है कि 19 राउंड तक, कुल मिलाकर 26 राउंड थे वोटों के, 19 राउंड तक क्या होता था, ऐसे 14 टेबल्स लगे रहते हैं। हर एक टेबल पर जब गिनती होती है तो उसका ऐलान किया जाता है। एक असिस्टेंट आरओ होता है, असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर, वो पहले हर एक राउंड के बाद ऐलान करता है आंकड़ों का, फिर वो रिटर्निंग ऑफिसर के पास जाता है। ये ऐलान इसलिए किया जाता है क्योंकि जो 14 टेबल पर अलग अलग प्रत्याशी के लोग हैं, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग हैं, वो भी आपके पास क्योंकि फॉर्म 17C होता है जिसमें लिखा होता है कि किस ईवीएम में कितने वोट पड़े हैं, तो आप एक टैली कर सकते हैं। तो 19 राउंड तक तो पूरी तरीके से टैली की गई। 19 से 26 राउंड तक ये जो असिस्टेंट आरओ है, जिनका काम था कि हर एक राउंड के बाद वोटों का ऐलान करना, कितने वोट्स मिले हैं, उन्होंने ऐसा नहीं किया और अचानक से 26वें यानी आखिरी राउंड के बाद इसका ऐलान किया गया। और शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट का यह आरोप है कि उनके पास जो कैलकुलेशन था उसमें 650 वोट ज्यादा वो कैलकुलेट कर रहे हैं, जबकि जो चुनाव आयोग ने फैसला या जो ऐलान किया है उसमें 650 वोट्स कम है। अब ये 650 वोट्स किसके हैं? हो सकता है सभी के सभी 650 वोट्स रविंद्र वाइकर के होते हैं, वो अच्छी बात है, तो वो लगभग 700 वोटों से जीत जाते हैं। लेकिन ये 650 वोट्स का जो आपने कैलकुलेशन में कमी है और आपकी ओर से जो 19वें राउंड के बाद ऐलान नहीं किया गया है, वो एक जरूर मुद्दा है और इसे लेकर भी कहीं ना कहीं सवाल उठाया जाना है। अच्छा, एक दूसरी बात बताता हूँ। जैसे कि मैंने कहा, जिस दिन वोटिंग होती है उस दिन फॉर्म 17C दिया जाता है। 17C वो फॉर्म होता है जिसमें बताया जाता है कि आपका जो पोलिंग बूथ है या फिर आपका जो वहां पर ईवीएम मशीन है उसमें कितने वोटिंग हुए। इसी तरीके से एक और जो होता है 17C part 2 कहते हैं उसे, उसमें जब वोटिंग की काउंटिंग होती है उसका आंकड़े होते हैं, तो उसी में इनका कहना है कि 650 वोट्स इनके पास ज्यादा आए हैं, जबकि जो चुनाव आयोग ने बताया है वो उसमें वोट्स कम आए हैं। अब हम बात करते हैं मोबाइल फोन की, जिसे लेकर सब कुछ सब बवाल है।
मोबाइल फोन जो है वो जो प्रत्याशी जीते हैं रविंद्र वाइकर, उनके एक रिलेटिव पडलेकर नाम है उनका, उनके हाथ में यह मोबाइल फोन मिला। अच्छा, ये मोबाइल फोन जो है ये अधिकारियों के पास होता है और कई जगहों पर इसके बारे में ये कहा जा रहा था कि इससे जो ओटीपी है उसका इस्तेमाल किया जाता है ईवीएम मशीन के लिए, लेकिन वो सही नहीं है। या इसमें ओटीपी आती है लेकिन उसका इस्तेमाल किया जाता है एनकोर नाम के एक डेटा के लिए। अब ये एनकोर क्या है? ये कंपाइलेशन सिस्टम है जहां पर आप सारे डेटा को अपडेट करते हैं, जहां पर आप बताते हैं कि पहले राउंड के बाद कितना डेटा हुआ, कौन कितने वोट से आगे है, कौन कितने वोट से पीछे है। वो करने के लिए आपके एक फोन पर ये ओटीपी आती है एक अधिकृत फोन पर, जिसके जरिए आप ये सारी चीजों को करते हैं। ठीक, तो यहाँ पर भी ऐसा हो रहा था, लेकिन ये फोन होना चाहिए अधिकारी के पास, और ये फोन मौजूद था रविंद्र वाइकर जो वहां से अभी सांसद बन चुके हैं, उनके एक रिलेटिव के पास। अब इसे लेकर वहां पर लोगों ने सवाल उठाया। दो ऐसे प्रत्याशी हैं जिन्होंने कहा कि भाई इन्हें फोन कैसे अलाउड है जब यहाँ पर फोन नहीं है। बार बार ये भी कहा जा रहा था कि ये जो शख्स हैं वो टॉयलेट ब्रेक्स ले रहे थे, टॉयलेट में जाकर किसी से बात कर रहे थे, तो उन्हें और उनके उस फोन को बाहर निकाल दिया गया। अब जब इसे लेकर चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने कहा कि इस फोन का इस्तेमाल ओटीपी के लिए किया जाता था। तो जब आप ओटीपी के लिए इस्तेमाल करते थे और इस शख्स को आपने 2 बजे काउंटिंग बूथ से बाहर निकाल दिया उस फोन के साथ, तो उस फोन पर ओटीपी आना था। आगे जब आप काउंटिंग कर रहे थे तब आपने कैसे काउंटिंग की, क्योंकि फोन तो बाहर था। तो या तो फोन बदला गया या आपने वो ओटीपी अगले अगले जो राउंड्स होते हैं उसके लिए कैसे दिया, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी। अब इसके अलावा जब ये पूरा मामला उठा तो अंत जब होता है, यानी शाम को जब ये ऐलान किया जाता है कि कौन जीता कौन हारा, तब भी जो चुनाव आयोग के अधिकारी होते हैं उनका एक काम होता है कि वो कहते हैं कि देखिए अब हम ये ऐलान कर रहे हैं, आप बताइए कि आप में से किसी को परेशानी है क्या। तो रिकाउंटिंग होती है, उसे लेकर कहीं ना कहीं सवाल उठाया जाता है, रिकाउंटिंग होती है और ये एक नॉर्मल प्रोसेस है और आमतौर पर लोग रिकाउंटिंग की मांग करते हैं। अच्छा, यहाँ पर आरोप यह है कि उन्होंने रिकाउंटिंग के लिए भी कोई पूछा नहीं, और जब इन्होंने कहा कि हमें अपील करना है तब तक कहा कि हमने ऐलान कर दिया है। एक और बात मैं आपको बताता हूँ, आमतौर पर आपने तो सर कई इलेक्शंस कवर किए हैं, आमतौर पर होता ऐसा है कि जब चुनाव की गिनती शुरू होती है सुबह, तो पहले आप गिनती करते हैं पोस्टल बैलेट्स, पोस्टल बैलेट्स की गिनती करते हैं, उसका ऐलान करते हैं, जिसके बाद आप गिनती करते हैं ईवीएम मशीन। अब यहाँ पर ऐसा हुआ नहीं, यहाँ पर पहले गिनती की गई ईवीएम मशीन की, और जब ईवीएम मशीन की गिनती पूरी हुई तब मैं आपको बताऊं कि एक वोट से जो उद्धव ठाकरे गुट के जो प्रत्याशी थे वो एक वोट से आगे थे, और उसके बाद इन्होंने पोस्टल बैलेट की गिनती शुरू की, जो कि नियम नहीं है। अच्छा, जो पोस्टल बैलेट की गिनती की गई है उसमें से 111 वोट्स ऐसे हैं जिसे इन्होंने अवैध ठहरा दिया, 111 वोट। देखिए, ये सीट वो जीते हैं 48 वोट से, पोस्टल बैलेट्स के 111 वोट्स को इन्होंने अवैध ठहरा दिया। पोस्टल बैलेट जिसके सबसे पहली गिनती करनी चाहिए थी उसे ऐन मौके पर गिनती की। अब ये भी एक मुद्दा है और इनका कहना है कि हम सुबह 8 बजे से इसे लेकर सवाल उठा रहे थे, लेकिन चुनाव आयोग के अधिकारियों ने हम पर कोई ध्यान नहीं दिया और इसे लेकर भी उनकी ओर से कुछ भी नहीं कहा। फिर उसके बाद जब इन्होंने मांग की कि हमें सीसीटीवी फुटेज चाहिए, क्योंकि उसमें जो जीते हैं बाइकर, उनके जो रिलेटिव हैं पढ़ लिखकर, उनके हाथ में फोन नजर आ रहा था, वो लोगों से बात करते नजर आ रहे थे, बार बार टॉयलेट ब्रेक्स लेते नजर आ रहे थे। तो शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के नेताओं को कहा गया कि आप कल आइए, हम आपको सीसीटीवी फुटेज देते हैं। कल कहा गया आप परसों आइए, हम आपको सीसीटीवी फुटेज देते हैं। फिर उनकी ओर से कहा गया कि नहीं नहीं, अभी हमें इसे सील कर लिया है, चुनाव आयोग के पास ये चला गया है, जब तक आप कोर्ट से फैसला करके कोर्ट ऑर्डर नहीं देता हम इसे नहीं लाएंगे। तो इस तरह से आप देखिए, एक के बाद एक, एक के बाद एक, इतने इसमें परेशानियां सामने आई है और इसके ऊपर कोई जवाब नहीं दिया गया है। अब चुनाव आयोग कहता है कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हमने खुद ने कहीं ना कहीं एफआईआर दर्ज किया है, पुलिस को हमने कहा था कि देखिए ये फोन मिला है, ये नहीं होना चाहिए। सवाल ये है कि, और आरोप भी ये है कि जब किसी के पास फोन मिला, वो फोन किसका था? किसी के भी फोन में वो ओटीपी आता नहीं है, आपके अधिकारी के ही फोन में वो ओटीपी आएगा जिसके आधार पर आप काउंटिंग करते हैं। वो फोन प्रत्याशी के रिलेटिव के पास कैसे मिला? अच्छा, फिर जब लोगों ने आपको कहा, दबाव बनाया, तब आपने एफआईआर अगले दिन दर्ज किया। अब तक उन्हें केवल नोटिस क्यों दिया गया है? क्या उनसे कोई पूछताछ की गई? उनके ऊपर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई? जब विपक्ष के नेता बार बार अलग अलग टॉपिक्स पर आवाज उठा रहे थे, चाहे वो वीवीपैट का मुद्दा हो, माफ कीजिए, चाहे वो पोस्टल बैलेट का मुद्दा हो, चाहे वो सीसीटीवी का मुद्दा हो, चाहे वो मोबाइल फोन का मुद्दा हो, या जब पूरा चुनाव खत्म हुआ उसके बाद उनकी ओर से अपील की जा रही थी, उसे नजरअंदाज क्यों किया गया? तो आप अगर देखेंगे तो एक के बाद एक, इसकी आप तुलना उस चंडीगढ़ मेयर पोल से कर सकते हैं। इसलिए ये कह भी रहे हैं कि आप एक बार सीसीटीवी फुटेज तो दीजिए, आपको समझ में आएगा। अब किसी के पास अगर फोन है और ये कांटे की टक्कर है, 19, जब मैं आपको बता दूं 19 राउंड पूरे हुए थे तब इन्हें समझ में आया कि ये बहुत कांटे की टक्कर है। अब अगर 40-50 हजार वोट आगे पीछे होता तो आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन जब कांटे की टक्कर है और आप 111 वोट जो है पोस्टल बैलेट के आप अवैध ठहरा देते हो और 48 वोटों से आप जीतते हैं, तो ये इतना आसान या इतना साफ तरीके से तो नहीं हुआ है। ये पहले दिन से ही ये सवाल उठाते रहे हैं और ये जो मुद्दा है वो लगातार बरकरार है। अब इसे लेकर शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की ओर से एक कोशिश की जा रही है कि अदालत का दरवाजा खटखटाया जाए, आरोप के खिलाफ कार्रवाई की जाए, साथ ही साथ इस पूरे प्रोसेस की या तो रिकाउंटिंग हो या तो फिर से इलेक्शन हो। देखिए, आमतौर पर जो चुनाव आयोग होता है वो कोई भी वोट जो होता है वो 45 दिन तक अपने पास सिक्योर रखता है, लेकिन जब आप अदालत पे जाते हैं या जब तक ये पूरा मामला चलता है तब तक इन्हें सिक्योर रखना है। अभी अदालत का दरवाजा खटखटाने वाले हैं, लेकिन एक तरीके से जो विश्वसनीयता है उस पर सवाल उठ रही है। और ऐसा नहीं है कि केवल उद्धव ठाकरे गुट के जो लोग हैं वो सवाल उठा रहे हैं, एक और इंडिपेंडेंट दो कैंडिडेट्स हैं इनफैक्ट, उनकी ओर से भी लगातार सवाल उठाया जा रहा है। वो जीत नहीं रहे हैं, लेकिन क्योंकि जो लोग चुनाव लड़ते हैं उन्हें पता होता है कि नियम कैसे होते हैं, वहां पर नियमों का पालन कैसा करना होता है। तो नियमों का पालन नहीं हुआ है, ये तो साफ है। चुनाव आयोग ने खुद ने एक एफआईआर दर्ज करवाया वनराई पुलिस स्टेशन में, फोन को लेकर मुद्दा उठ रहा है, उसके अलावा पोस्टल बैलेट्स की लेट गिनती को लेकर मुद्दा उठ रहा है। तो ऐसे तमाम मुद्दे हैं जिसे लेकर लगातार सवाल उठ रहा है और इसके वजह से ये जो पूरा मामला है ये अब हाई प्रोफाइल बन चुका है। और अगर ये इसे लेकर आप देखिए, मुंबई और महाराष्ट्र के इलेक्शंस आने वाले हैं, बीएमसी में पिछले 2.5 साल से चुनाव नहीं हुए जबकि उनका कार्यकाल खत्म हो चुका है। 6 में से 4 सीटें जीत कर उद्धव ठाकरे ने बता दिया कि मुंबई पर उनका किस तरह से कंट्रोल है। ऐसे में अगर ये 6 में से 5 हो जाता तो शायद इनकी परेशानी जो एनडीए गठबंधन में वो और बढ़ सकती। ऐसे में जो कम मार्जिन वाली जगह थी वहां पर हम देखते हैं कि इस तरह से फेरबदल के कई आरोप लगते हैं। अब ये मामला लीगल होने वाला है, कितना समय लगेगा हमें पता नहीं। असली शिवसेना और नकली शिवसेना को लेकर ही मामला उठ रहा है, लेकिन एक के बाद एक के बाद एक जिस तरह से मामले सामने आ रहे हैं, जो आपने इलॉन मस्क का भी जिक्र किया, इलॉन मस्क ने भी ट्वीट किया है चुनाव आयोग की विश्वसनीयता को लेकर। तो जब चंडीगढ़ में पोल हुए थे तभी हमें पता चल गया था कि कितना विश्वास कर सकते हैं। तो चुनाव आयोग की विश्वसनीयता को भी लेकर सवाल उठ रहा है। साथ ही साथ ये समझ लें आप कि एक प्रत्याशी सेटिस्फाइड नहीं है, लेकिन उसके बावजूद ऐलान किया गया जब कांटे की टक्कर थी दोनों के बीच में और कई नियमों का उल्लंघन किया गया। अगर आपको लगता है आपने गलती नहीं की, आप सीसीटीवी फुटेज रिलीज कीजिए, वो भी अभी तक नहीं किया गया। तो चुनाव आयोग को निष्पक्ष कैसा माना जाए, यही सवाल जो है वो शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के नेता पूछ रहे हैं।
अब इसमें एक जो प्रेस नोट जारी की थी आप ही वहाँ मुंबई नॉर्थ वेस्ट वाले इलाके से, वो जो आपके CEO है मेरे ख्याल से, चीफ इलेक्शन कमिश्नर या वहाँ के जो है, वो एग्जैक्टली क्या कहती है?
जी, चुनाव आयोग की ओर।
हाँ, वो क्या कहती है वो जो प्रेस नोट है वो?
देखिए, उनका ये कहना है कि वो जो ओटीपी, एक जो मैंने कहा ना भ्रम बन गया था कि ओटीपी यानी फोन का इस्तेमाल किया जाता है ईवीएम को अनलॉक करने के लिए, तो उन्होंने कहा ऐसा नहीं है, लेकिन उन्होंने भी ये बात मानी है कि वहां पर फोन्स मिले हैं, उस फोन को जब्त किया गया है और पुलिस में कंप्लेन कराई गई है। ये बात उन्होंने भी माना है। उन्होंने ये नहीं कहा कि ऐसी बात नहीं, वो सिर्फ इतना कह रहे थे कि यहाँ पर जो भी कुछ हुआ है वो हमने किया है, अगर फोन मिले हैं तो उसकी शिकायत पुलिस से हमने की है और हमने पुलिस को जांच की बात की है। जब उनसे पूछा गया कि आप सीसीटीवी क्यों नहीं दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि हम ऐसे नहीं देते हैं, आप अदालत जाइए, आप अदालत से एक तरीके से परमिशन लेकर आइए तभी हम देंगे। लेकिन मैं कहता हूं अगर आप चुनाव आयोग हैं और आपकी विश्वसनीयता को लेकर सवाल उठ रहा है और आप दावा कर रहे हैं कि आपकी ओर से कोई गलती नहीं हुई है, तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए वहां के जो सीसीटीवी फुटेजेस है उसे देने के लिए, लेकिन वो नहीं किया गया। एक तरीके से केवल ये कहा गया कि चुनाव आयोग ने अपना काम किया, जो आरोपी है उसके खिलाफ चुनाव आयोग ने शिकायत दर्ज की है और ओटीपी से ईवीएम मशीन नहीं खुलता, वो बात सच है, लेकिन इसका इस्तेमाल कहीं ना कहीं, जैसे कि मैंने कहा, एनकोर नामक जो एक ऑनलाइन डेटा कंपाइलेशन सिस्टम है उसके लिए किया जाता है और वहां पर इस मोबाइल फोन का इस्तेमाल किया गया था। यह अधिकारी का फोन था जो अनऑथराइज्ड पर्सन जिसे ये कह रहे हैं उसके हाथ में आ गया। सवाल तो उठेगा ना कि आपके अधिकारी का फोन किसी अनऑथराइज्ड पर्सन के पास कैसे आ गया। अच्छा, अगर ये प्रत्याशी नहीं देखता और इसकी शिकायत नहीं करते तब हमें नहीं पता क्या कुछ हुआ है। वो बार बार बाथरूम में जा रहे थे, उन्होंने किससे बात किया हमें नहीं पता। मुंबई महाराष्ट्र में अगर ये सीट है, अगर आप चंडीगढ़ के मेयर पोल के लिए आप देखते हैं कि किस तरह से वोटों को लेकर यहाँ पर चीजें बदलने की कोशिश की जाती है। ये तो लोकसभा का चुनाव था, जो मुख्यमंत्री है उनके पार्टी के जो प्रत्याशी थे वो लड़ रहे थे, मुंबई के दूसरे सीटों पर वो हार रहे थे। हमें नहीं पता किनसे बात की है, लेकिन ये कांटे की टक्कर थी और वहां पर आखिर में हमने देखा कि केवल 48 वोट से जीत गए, जबकि ईवीएम में वो एक वोट से आगे चल रहे थे उद्धव ठाकरे के प्रत्याशी। तो इसलिए चुनाव आयोग पर तो सवाल लगातार बरकरार है और अदालत का दरवाजा इसे लेकर खटखटाया गया है।
क्या लगता है आपको कब तक वहां सरकार तो वैसे अभी तो सरकार तो शिंदे और इनकी ही है, क्या लगता है? बाकी हम सब जानते हैं कि इन्फ्लुएंस होती है चीजें, इन्फ्लुएंस तो होती है चीजें, इतने दबाव के बाद भी देखिए कितना गलत गलत हो रहा है। What do you see, क्या क्या लगता है क्या होगा?
देखिए, असली शिवसेना किसकी, इसका नतीजा आने को 2.5 साल लग गए, उसमें 2 चुनाव हो गए। तो ये इस फैसले को 5 साल बाद हो सकता है अगले लोकसभा चुनाव के बाद अगर आ जाए तो आप मान सकते हैं। हालांकि अगर इनके पास सीसीटीवी फुटेज आता है, क्योंकि मैं कुछ नेताओं से आपको भी मैंने बताया ही था कि मैं मिलकर मैं शिवसेना भवन के यहाँ पर ही था जहाँ पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और कुछ नेताओं से बातचीत की। उनका कहना है कि वो बहुत कॉन्फिडेंट है कि अगर सीसीटीवी फुटेज मिले तो कई चीजें सामने आएंगी। उन्होंने एक हैरानी या एक डाउट ये भी जताया है कि जो मोबाइल फोन का इस्तेमाल किया गया शायद उसे बदल दिया जाए ताकि कोई सबूत ना मिले। अब वो ऐसा कर पाते हैं कि नहीं पता नहीं, इनका तो दावा है कि हमारे पास सीडीआर रिकॉर्ड हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आप मयूर जानी जी ये भी देखिए कि जिस वनराई पुलिस स्टेशन में इसको लेकर एफआईआर दर्ज किया गया है, आमतौर पर एफआईआर दर्ज होने का उसे आप ऑनलाइन अपलोड करते हैं। ये एफआईआर दर्ज हुए 4-5 दिन से ज्यादा का समय हो चुका है, अब तक इसे ऑनलाइन अपलोड नहीं किया गया, किसी के पास ये एफआईआर मिला नहीं, कोई भी पुलिस वाला ऑन रिकॉर्ड आकर बात करने को तैयार नहीं, पुलिस वाला इस मुद्दे पर कुछ कह नहीं रहा है। तो आप समझ ही सकते हैं कि सिस्टम कितना इसमें जिम्मेदार है इस पूरे मामले में। तो ऐसे में अदालत से हम अब क्या ही करेंगे, आपको किसी पर तो विश्वास जताना होगा। तो अदालत तक गए हैं, अब अदालत कब इस पर सुनवाई करता है और कितना समय दिया जाता है ये देखना महत्वपूर्ण होगा। चंडीगढ़ वाले मामले में भी आपको अदालत में ही जाना पड़ा, अदालत में जाने के बाद ही चीजें हुई, नहीं तो उसी दिन तो बीजेपी वाले वहां पर मेयर भी बना चुके थे, जीत भी चुके थे, जश्न भी मना चुके थे, फिर चीजें बदली। तो अदालत ही अब आखिरी एक कहते हैं ना, डूबते हुए को तिनका का सहारा, तो वो तिनके का सहारा है। अब अदालत से क्या फैसला होता है ये देखना होगा, क्योंकि बतौर रिपोर्टर भी हम कोशिश कर रहे हैं, ना एफआईआर मिल पा रही है ना पुलिस इस पर कोई बात करने को तैयार है।
ये क्योंकि गुजरात में ये हो चुका है, गुजरात में 2 कैबिनेट मिनिस्टर के खिलाफ ये जंग लड़ी गई कि भाई वो जो जीते नहीं है लेकिन उनको आरओ ने जीता हुआ घोषित कर दिया है, ये गलत तरीके से जीते हैं। आप यकीन मानिए वो केस चलता रहा चलता रहा चलता रहा, अभी तब जाके एंड हुआ, पूरा चिड़िया जब जो है खेत चुक गई थी, उसके बाद उसका फैसला आया। तो इसलिए हमने आपको पूछा, पता नहीं इसमें है क्या नहीं और क्या होगा। पर खैर ये बात तो है सच, और सच ये है कि जो आपने बताया इतनी सारी धांधली और इतनी सारी इरेगुलरिटीज जो है वो नोट की गई है। मतलब कि इलेक्शन कमीशन को मजबूर होना पड़ा है खुद एफआईआर दर्ज करवाने के लिए। भले फिर वो एफआईआर की कॉपी हम सबको ना मिलती वो अलग बात है, लेकिन एफआईआर तो करनी पड़ी है। और यही अपने आप में जो है वो दिखा देता है कि कितना खोखलापन है और कितनी धांधली की संभावना इस पूरे मामले में है। बहुत बहुत धन्यवाद शोहित भाई, आप जा रहे थे और मुंबई जैसे शहर में एक जगह पहुंचना, मैं रह चुका हूँ, मुझे पता है बड़ा मुश्किल मामला है, तो बीच में आपने समय निकाला और आप जो जहाँ भी कहीं बैठे हैं वहां से बैठ के आपने दर्शकों की ये जानकारी दी हमारे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much भाई। कुछ अगर हो डेवलपमेंट तो आप जरा करिएगा इसमें, है ना।
Thank you. मैं उम्मीद करता हूँ कि दर्शकों को समझ में आया होगा ये पूरा मामला, और आप सोचिएगा कि दर्शकों को ये भी समझ में आया कि ये आम चुनाव नहीं थे, ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं था।
मुझे लगता है
यहाँ पर एनडीए में से केवल पार्टी चुनाव नहीं लड़ रहे थे, उनके साथ ईडी, IT, CBI, गोदी मीडिया, चुनाव आयोग सभी मौजूद थे, फिर भी भारतीय जनता पार्टी 240 सीट ला पाई। और उसमें अब एक मामला तो ये सामने, हमें नहीं पता ऐसे और कितने मामले होंगे। यहाँ पर तो भी महाराष्ट्र में लोग कहीं ना कहीं अवेयर थे या फिर वो लड़ने को तैयार थे, तो ये भी नजर मैं उम्मीद करता हूँ कि लोग बनाए रखे होंगे।
मैं दर्शकों से भी जो है अभी बात आपने कहीं छेड़ी है तो मैं आपको दर्शकों को भी बताना चाहता हूँ। कोशिश कर रहा हूँ मैं कि एक पूरा एक कंपाइलेशन जो है देश भर में 543 सीटों में, उसमें कहाँ कितनी कौन कौन सी गड़बड़ हुई है। वोट, एक तो ये होता है ना कि वोट डाले, अब वोट डाले गए तो उसका एक हिसाब अलग है, उसके बाद कितने वोट गिने गए, ठीक है, तो कहीं जो है वो डाले गए उससे ज्यादा गिने गए हैं, कहीं जो डाले गए उससे कम गिने गए हैं, तो उसका एक वो है कंपाइलेशन।
बिल्कुल।
वो कोशिश कर रहा हूं मैं कि एक आध दो दिन में अगर मैं दिखा पाऊं, ला पाऊं, वो मेहनत चल रही है, मेरी भी चल रही है, और जो मुझसे बड़े लोग हैं इसमें बहुत सारे लोग मेहनत कर रहे हैं शोहित भाई, मैं उनका भी धन्यवाद करूंगा। मैं तो शायद हो सकता है कि एक बस यश या कीर्ति प्राप्त कर लूं आंकड़े दिखा के, लेकिन जो लोग असल में मेहनत कर रहे हैं इसको कंपाइल करने की, उनका भी नाम लेके मैं उनका धन्यवाद करूंगा जब वो कार्यक्रम करूंगा। उम्मीद करता हूं कि हम लोग शायद एक बार साथ में भी करें, मैं आपको भी आमंत्रित करूंगा, करेंगे साथ में, मैं आप राजू भाई सब मिलकर
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल करें।
क्योंकि वो एक आंकड़ा बड़ा, बड़ा खतरनाक आने वाला है, तो आएगा शायद एक आध दिन में आ जाएगा, तो उस पर भी करेंगे, पता चलेगा भाई कितनी धांधली।
बिल्कुल। इंतजार रहेगा।
मैं भी जो है फाइनल कंपाइलेशन का मैं भी जो है इंतजार कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ टेढ़ी मेढ़ी चीजें हैं उसमें बहुत सर खपाना पड़ रहा है, मुझे कम दूसरों को ज्यादा। तो
<chuckles>
let's hope वो बताएंगे हम दर्शकों को। सोहित बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much, thank you.
बिल्कुल, thank you so much.
तो दोस्तों सोहित मिश्रा जी थे, बड़े मैंने जैसे कहा जुझारू पत्रकार, यंग, और बहुत अच्छा उनका जो है उन्होंने चैनल शुरू किया है यूट्यूब का। आप उनके चैनल पर भी जाके उनको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये बातचीत आपको कैसी लगी, आप जो है अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें इस वीडियो को, और फिर अगर अच्छी लगी हो तो आप इस बातचीत को हो सके उतना शेयर करें, है ना, कमेंट जरूर करें कैसी आपकी राय है, प्रतिक्रिया है, सोच है आपकी इसको लेकर। और हमारा जो चैनल है 4PM Gujarat, उसे आप सब्सक्राइब करें और अपने आसपास के लोगों से करवाएं। ये सब जानकारी जो है वो महत्वपूर्ण है आप सबके लिए, देश के लिए, ये आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे आप सभी का इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank you very much, नमस्कार।